हेलो स्टूडेंट्स, आप सबका आपके अपने चैनल govind lectures पे एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो कक्षा 8 विज्ञान विषय के महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर की सीरीज में आज हम अध्याय 3 संश्लेषित रेशे और प्लास्टिक के महत्वपूर्ण प्रश्नों की चर्चा करेंगे। हमने आपके विज्ञान विषय के अध्याय 1 और 2 के महत्वपूर्ण प्रश्न बहुत अच्छे से करा रखे हैं। वो क्लासेस आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आराम से देख सकते हैं। इस क्लास में हम बात कर रहे हैं अध्याय 3 के महत्वपूर्ण प्रश्नों की। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। देखें, पहला प्रश्न है जो कि आपका बहुचयनात्मक प्रश्न है, यानी अबसद वाला प्रश्न है। पहला प्रश्न दिया हुआ है कि जो एस्टर है, एस्टर का बहुलक कौन सा है? एस्टर का बहुलक है, तो इसमें से एस्टर का जो बहुलक है वो है आपका पॉलिएस्टर। क्या है? पॉलिएस्टर आपका एस्टर का बहुलक है। बहुलक क्या होता है? कार्बन अणुओं की एक लंबी श्रृंखला क्या कहलाती है? बहुलक कहलाती है। यह हमने चैप्टर के दौरान बहुत अच्छे से समझा था। अगला है अग्निरोधक प्लास्टिक का उदाहरण है। अग्निरोधक का मतलब है वो तुरंत से आग नहीं पकड़ता, यानी कि ऊष्मा और विद्युत का कुचालक होता है। किसका? ऊष्मा और विद्युत का कुचालक होता है, उसमें ऊष्मा और विद्युत प्रवाहित नहीं होती है। वो होता है आपका मेलामाइन। कौन सा होता है? मेलामाइन। अगला प्रश्न है जल निकास व्यवस्था में सर्वाधिक बाधक है, यानी कि जो पानी के निकासी की व्यवस्था होती है, जहां से होके पानी बहता है, उस व्यवस्था में सबसे जो रुकावट है वो कौन ज्यादा उत्पन्न करता है? तो वो उत्पन्न करते हैं प्लास्टिक अपशिष्ट। ठीक है, जो प्लास्टिक का कचरा होता है वो कूड़ा कचरा उस पानी के बहने की व्यवस्था में सबसे अधिक रुकावट पैदा करता है। अगला है निम्नलिखित में से कौन जैव अनिम्नीकरणीय पदार्थ है, यानी जो जीवों के द्वारा जिसका अपघटन नहीं किया जा सकता है, तो वो है आपकी प्लास्टिक की थैलियां। इनका अपघटन जीवों के द्वारा नहीं किया जा सकता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे बात कर रहे हैं विशिष्ट प्लास्टिक जिस पर तेल और जल चिपकता नहीं है वह है। एक ऐसा प्लास्टिक जिस पर तेल और जल चिपकता नहीं है, उस प्लास्टिक का आपको नाम बताना है, तो वो है टेफ्लॉन। कौन है? टेफ्लॉन। आगे बढ़ते हैं, रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। पहला है नायलॉन एक खाली जगह निर्मित रेशा है, तो नायलॉन क्या है? एक मानव निर्मित रेशा है। कैसा रेशा है? नायलॉन एक मानव निर्मित रेशा है। दूसरा है बेकेलाइट ऊष्मा और विद्युत दोनों का क्या होता है? दोनों का कुचालक होता है। कैसा होता है? दोनों का कुचालक, यानी इसमें ऊष्मा और विद्युत का जो प्रवाह है वो नहीं होता है। अगला है खाली जगह अपघटित होने में कई वर्ष ले लेता है, तो जो प्लास्टिक होता है, प्लास्टिक का आसानी से अपघटन नहीं होता। एक प्लास्टिक के अपघटन होने में कई हजारों वर्ष लग जाते हैं। अगला है एक उत्तरदायी नागरिक के रूप में खाली जगह सिद्धांत को याद रखना चाहिए, तो एक उत्तरदायी नागरिक के रूप में हमें थ्री आर के सिद्धांत को याद रखना चाहिए। थ्री आर का मतलब क्या है? एक आर का मतलब है रिड्यूस। रिड्यूस का मतलब क्या होता है? कम उपयोग। क्या? कम उपयोग।
दूसरा क्या होता है? दूसरा होता है रीयूज। रीयूज का मतलब है दोबारा उपयोग, ठीक है। और एक होता है रिसाइकल। रिसाइकल का मतलब होता है पुनः चक्रण, ठीक है, पुनः चक्रण। इस थ्री आर के सिद्धांत का हमें पालन करना चाहिए। तो यह था आपका रिक्त स्थान वाला प्रश्न। आगे बढ़ते हैं सत्य और असत्य वाले प्रश्न। पहला है, कपास एक बहुलक है जो सेलुलोज कहलाता है, बिल्कुल सत्य बात है। रेयन एक प्राकृतिक रेशा है, यह गलत है, रेयन एक कृत्रिम रेशा है। अगला है, मेलामाइन एक बहुउपयोगी पदार्थ है, बिल्कुल सही बात है। टेफ्लॉन एक विशिष्ट प्लास्टिक है जिस पर तेल और जल चिपकता नहीं है, बिल्कुल सत्य बात है। प्लास्टिक से पर्यावरण को कोई खतरा नहीं है, यह कथन गलत है। हमें यथासंभव प्लास्टिक के उपयोग से बचना चाहिए, बिल्कुल सही बात है, जहां तक संभव हो प्लास्टिक का उपयोग नहीं करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, आपको मिलान करना है, ठीक है। कॉलम ए में दिए गए शब्दों का कॉलम बी के साथ मिलान करना है। सबसे पहला है कपास। तो कपास क्या है? कपास आपका एक प्रकार का सेल्यूलोज है, यानी कि ऑप्शन सी। फिर है रेयॉन, ये क्या है? रेयॉन है, ठीक है। तो रेयॉन क्या है आप सब जानते हैं, जो रेयॉन होता है वो कास्ट की लुगदी, पॉलिएस्टर, टेरिलीन और पीवीसी, इसका आपस में मिलान करना है। तो कपास सेल्यूलोज से संबंधित है, रेयॉन आपका संबंधित है कास्ट की लुगदी से। किससे संबंधित है? कास्ट की लुगदी से। फिर है आपका टेरिलीन। टेरिलीन किससे संबंधित है? टेरिलीन आपका एक प्रकार का पॉलिएस्टर है। क्या है? एक प्रकार का पॉलिएस्टर। और फिर बात आती है पीवीसी की, तो पीवीसी क्या है? पॉलीविनाइल क्लोराइड, यानी एक प्रकार का पॉलीथीन है। तो इस तरह आपको मिलान करना था। अगला प्रश्न भी आपका मिलान वाला है, इसमें भी हमें मिलान करने हैं। सबसे पहले बात करते हैं परिधान यानी कपड़े। परिधान का मतलब क्या होता है? कपड़े, ठीक है। फिर है खिलौने, ये यहाँ पर क्या है? यहाँ पर आपका खिलौने है, ठीक है। ये थोड़ा सही प्रिंट नहीं हुआ है, खिलौने। फिर है रसोई के बर्तन और फिर है बिजली के स्विच। तो परिधान का यानी कपड़े, तो कपड़े किससे बने होते हैं? आपको पता है, कपड़े बने होते हैं टेरिलीन से, इससे बनते हैं। ये प्राकृतिक सॉरी कृत्रिम रेशा है। फिर है खिलौने, खिलौने किससे बनते हैं? खिलौने पीवीसी। फिर है रसोई के बर्तन, रसोई के बर्तन ज्यादातर किससे बने होते हैं? मेलामाइन से, ठीक है, मेलामाइन। और बिजली के स्विच किससे बने होते हैं? बेकेलाइट से। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तीन, यह भी मिलान वाला है। पहला है नायलॉन। नायलॉन किससे बना होता है? नायलॉन बनता है आपका कोयला यानी कार्बन, जल और वायु से। फिर है टेरिलीन। टेरिलीन किससे बना है? पॉलिएस्टर से, यानी पॉली और एस्टर से। फिर पॉलीकोट, पॉलीकोट किससे बनता है? आपका पॉलिएस्टर और कपास से। फिर है मेलामाइन, ये क्या होता है? एक प्रकार का पॉलिथीन होता है, ठीक है। ये आपको मिलान करना था। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या चार, ये भी मिलान वाला है।
है अग्नि सह प्लास्टिक। अग्नि से प्लास्टिक का मतलब है थर्मोसेटिंग। क्या है? थर्मोसेटिंग, जो अग्नि को सहन कर सकता है। तो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक कौन सा है? तो वो है आपका मेलामाइन। फिर है जैव निम्नीकरणीय पदार्थ, जिसका जीवों के द्वारा अपघटन किया जा सकता है, वो कौन सा है आपका? उससे मिलान करना है, तो वो हो जाएगा इसके अंदर से थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, यानी कि जैव निम्नीकरणीय पदार्थ, वो हो जाएगा आपका कपास। फिर थर्मोप्लास्टिक, थर्मोप्लास्टिक आपका कौन सा है? थर्मोप्लास्टिक है आपका, वो हो जाएगा आपका पॉलीथीन। और प्रबल और प्रत्यास्थ, प्रबल और प्रत्यास्थ हो जाएगा आपका नायलॉन। इस तरह आपको मिलान करना था। आगे बढ़ते हैं अति लघुरात्मक प्रश्न। पहला प्रश्न है कपास क्या है? कपास क्या है? तो कपास क्या है? एक प्रकार का बहुलक है जो क्या कहलाता है? जो सेलुलोज कहलाता है। सेलुलोज ग्लूकोज इकाइयों द्वारा क्या होता है? निर्मित होता है। कपास क्या है? एक प्रकार का बहुलक है जो क्या कहलाता है? जो आपका सेलुलोज कहलाता है। और सेलुलोज ग्लूकोज की कई सारी इकाइयों से मिलकर बनता है। अगला है रेयन क्या है? क्या है रेयन क्या है? आपको बताना है कि जो रेयन है वो क्या है। तो रेयन क्या है? रेयन प्राकृतिक स्रोत काष्ठ लुगदी, यानी कि जो आपकी लकड़ी होती है, लकड़ी की लुगदी से तैयार किया जाता है। और ये कैसा रेशा है? यह मानव निर्मित रेशा है। इसका निर्माण कृत्रिम तरीके से कल कारखानों अथवा फैक्ट्रियों के अंदर किया जाता है। अगला है नायलॉन का निर्माण किन किन पदार्थों से होता है? ये इंपॉर्टेंट है। नायलॉन का निर्माण किन किन पदार्थों से होता है? तो नायलॉन का निर्माण कोयले, जल और वायु से किया जाता है। ठीक है, यह प्रथम पूर्ण रूप से संश्लेषित रेशा होता है। ठीक है, प्रथम पूर्ण रूप से संश्लेषित रेशा का मतलब है कि इसका निर्माण मानव के द्वारा कृत्रिम तरीके से कल कारखानों अथवा फैक्ट्रियों के अंदर किया जाता है। अगला प्रश्न है आपका, पैरासूट और रस्सियां किस कृत्रिम रेशे से बनाई जाती है? तो जो पैरासूट और जो रस्सियां होती है वो नायलॉन से बनाई जाती है, क्योंकि ये जो नायलॉन रेशा है ये काफी क्या होता है? मजबूत होता है। अगला, मोहन के पास एक शर्ट ऐसी है जिसमें सलवटें नहीं पड़ती है, बताओ यह किसकी बनी है? तो ये जो शर्ट है वो किसकी बनी होगी? ये पॉलिस्टर की बनी होगी, क्योंकि इससे बने कपड़ों में सलवटें नहीं पड़ती है। जो कपड़े पॉलिस्टर से बनते हैं उनमें सलवटें नहीं पड़ती है। अगला है जैव अनिम्नीकरणीय पदार्थों के दो उदाहरण, यानी ऐसे पदार्थ जिसका जीवों के द्वारा निम्नीकरण यानी अपघटन नहीं किया जा सकता। ऐसा है उदाहरण है प्लास्टिक और एल्यूमिनियम के डिब्बे, एल्यूमिनियम के डिब्बे, इनका अपघटन सूक्ष्म जीव यानी कि जो सूक्ष्म जीव होते हैं, कीड़े मकोड़े या जो अपघटक जीव होते हैं, उनके द्वारा इनका अपघटन नहीं किया जाता है।
आगे बढ़ते हैं, थर्मोप्लास्टिक के दो उदाहरण। कौन सा प्लास्टिक? थर्मोप्लास्टिक। तो थर्मोप्लास्टिक के दो उदाहरण हैं, पॉलीथीन और पीवीसी। पॉलीथीन और पीवीसी का मतलब है पॉलीविनाइल क्लोराइड। अगला है प्रश्न संख्या आठ, आग बुझाने वाले कर्मचारियों के परिधान, परिधान का मतलब है वस्त्र, कैसे होते हैं? अग्निरोधक, यानी उसमें आग नहीं लगती है। यह परिधान किसके बने होते हैं? तो जो आग बुझाने वाले कर्मचारी होते हैं उनके जो कपड़े होते हैं वो मेलामाइन प्लास्टिक के बने होते हैं, यानी उन कपड़ों के ऊपर मेलामाइन प्लास्टिक की परत चढ़ी होती है जो उन्हें क्या बनाती है? अग्निरोधक, यानी अग्नि को सहन करने वाली बनाती है और उनमें आग नहीं लगती है। ठीक है, अगला, कुछ प्राकृतिक रेशों और उनके स्रोतों के नाम लिखिए। तो पहला प्राकृतिक स्रोत है आपका कपास। कपास कहां से प्राप्त होता है? पौधों से। फिर है ऊन, ऊन कहां से प्राप्त होती है? जंतुओं से। फिर है रेशम, रेशम किससे प्राप्त होता है? रेशम प्राप्त होता है आपका पादप से। ठीक है, किससे प्राप्त होता है? पादपों से। आगे बढ़ते हैं, संश्लेषित रेशे किसे कहते हैं? तो जैसा कि नाम से पता चल रहा है, आपके जो रेशे होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? दो। एक प्राकृतिक, ठीक है, और दूसरे होते हैं मानव निर्मित, या कह लो संश्लेषित, या कह लो कृत्रिम, तीनों बात एक ही है। ठीक है, तो कृत्रिम रेशे वे रेशे होते हैं जो मनुष्य के द्वारा स्वयं तैयार किए जाते हैं, यानी इनका निर्माण मनुष्य के द्वारा कृत्रिम रूप से कल कारखानों और फैक्ट्रियों के अंदर किया जाता है। अतः इन्हें क्या कहते हैं? इन्हें संश्लेषित रेशे कहते हैं। जैसे उदाहरण की बात करें, आपका रेयन हो गया, ठीक है, नायलॉन हो गया, इसी तरह पीवीसी हो गया, मेलामाइन हो गया, ये सारे क्या है? ये सारे कृत्रिम रेशे हैं। अगला है रेयन क्या है और इसे कृत्रिम रेशम क्यों कहते हैं? तो रेयन रेशम के समान ही गुणों वाला एक रेशा है, यानी जो रे, आपका रेयन है जो कि एक कृत्रिम क्या है, कृत्रिम रेशा है, लेकिन इसके गुण रेशम के समान ही होते हैं, उससे मिलते जुलते होते हैं, जिसे वैज्ञानिकों के द्वारा काष्ठ लुगदी, काष्ठ लुगदी का मतलब है लक, जो लकड़ी होती है उसकी लुगदी के रासायनिक उपचार से प्राप्त किया जाता है। क्योंकि रेयन रेशम के समान बुना जा सकता है और इसके गुण भी रेशम के जैसे होते हैं, इसीलिए रेयन को क्या कहते हैं? रेयन को कृत्रिम रेशम कहा जाता है। रेयन को रेशम की तरह ही बुना जा सकता है और उसके गुण भी रेशम से मिलते जुलते होते हैं, अतः इसे क्या कहते हैं? कृत्रिम रेशम हम कहते हैं। अगला, उस संश्लेषित रेशे का नाम बताइए जिसका तार इस्पात के तार से भी मजबूत होता है, तो वो है आपका नायलॉन। अगला है पेट क्या है? तो पेट एक सुपरिचित प्रकार का, यानी एक बहुत ही ज्यादा उपयोगी क्या है, पॉलिस्टर है, जिसका उपयोग बोतलें, बर्तन, फिल्म, तार और अन्य उपयोगी उत्पादों के निर्माण में किया जाता है। पेट क्या है? पेट एक प्रकार का पॉलिस्टर है जिसका उपयोग प्लास्टिक की जैसे बोतलें होती है, बर्तन, फिल्म, तार और अन्य चीजों को बनाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है।
अगला है संश्लेषित रेशों से रेशों का एक हानिकारक गुण लिखिए। जो संश्लेषित रेशे होते हैं जिनका निर्माण मानव के द्वारा कृत्रिम तरीके से किया जाता है, उसका एक नुकसान क्या है? तो संश्लेषित रेशों से बने वस्त्र में यदि आग लग जाए तो कपड़ा और पहनने वाले व्यक्ति के शरीर से वो क्या हो जाता है, चिपक जाता है, जिससे बहुत बड़ी दुर्घटना होने की संभावना ज्यादा रहती है, ठीक है, और व्यक्ति की जान को भी खतरा रहता है। अगला है एक्रिलिक क्या है? एक्रिलिक क्या है? तो ऐसे ऊन जो प्राकृतिक स्रोतों से न प्राप्त करके क्या किए जाते हैं, संश्लेषित किए जाते हैं, उन्हें एक्रिलिक कहते हैं। और इनसे क्या बनाए जाते हैं, ऊनी वस्त्र बनाए जाते हैं। यानी एक्रिलिक क्या है, एक प्रकार की ऊन है, लेकिन ये प्राकृतिक स्रोत यानी जीव जंतुओं से प्राप्त न करके इसको मानव के द्वारा कल कारखानों अथवा फैक्ट्रियों के अंदर निर्मित किया जाता है। तो इसे क्या कहते हैं, एक्रिलिक कहते हैं, और इसका उपयोग ऊनी वस्त्र बनाने के लिए किया जाता है। अगला है संश्लेषित रेशों के गुण लिखिए। तो संश्लेषित रेशों के गुण क्या है कि ये एक तो शीघ्र सूखते हैं, बहुत जल्दी सूख जाते हैं, फिर अधिक चलाऊ होते हैं, कम महंगे होते हैं और आसानी से उपलब्ध भी हो जाते हैं। और अगली विशेषता है ये रख रखाव में कैसे होते हैं, सुविधाजनक होते हैं। ये संश्लेषित रेशों के तीन गुण हो गए। फिर है प्लास्टिक कितने प्रकार के होते हैं, आप सब जानते हैं, दो प्रकार के, थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। फिर है अगला प्रश्न, बेकेलाइट क्या है और इसके दो उपयोग। तो बेकेलाइट क्या है, एक थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है जो ऊष्मा और विद्युत दोनों का क्या होता है, कुचालक होता है, जो ऊष्मा और विद्युत दोनों का कुचालक होता है। इसीलिए इसका उपयोग बिजली के स्विच और बर्तनों के हत्थे बनाने के अंदर किया जाता है। ये काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है बेकेलाइट का। अगला है सबसे अधिक ऊष्मा सहन करने की क्षमता वाले प्लास्टिक का नाम, तो उसका नाम क्या है, उसका नाम है मेलामाइन। अगला है खाद्य पदार्थों के संचयन हेतु प्लास्टिक पात्रों के उपयोग के तीन प्रमुख लाभ बताइए। यानी जो हमारे खाने पीने की चीजें होती है उनको प्लास्टिक के पात्रों में रखने के तीन फायदे क्या हैं। तो पहला, प्लास्टिक पात्र सबसे सुविधाजनक होते हैं क्योंकि उनका भार क्या होता है, बहुत ही हल्का होता है। फिर उनकी कीमत कम होती है, अच्छी उनकी सामर्थ्य होती है और उपयोग करने में भी क्या होता है, आसानी होती है। और ये लंबे समय तक क्या रहते हैं, लंबे समय तक सुरक्षित रहते हैं और नष्ट भी नहीं होते हैं, ठीक है। अगला, थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग प्लास्टिक में आपको अंतर बताना है। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, परीक्षा में पूछा जाएगा। तो एक भाग में हमने लिखा है थर्मोप्लास्टिक और दूसरे भाग में हमने लिखा है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। कौन सा प्लास्टिक, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। तो थर्मोप्लास्टिक वे प्लास्टिक होते हैं जिनको गर्म करने पर क्या हो जाते हैं, विकृत हो जाते हैं, यानी इनका आकार, आकृति, रंग रूप क्या हो जाते हैं, बदल जाते हैं। जबकि बात करें थर्मोसेटिंग प्लास्टिक की तो ये गर्म करने पर विकृत नहीं होते हैं, यानी इनकी आकृति, रंग रूप, अवस्था में परिवर्तन नहीं होता है।
थर्मोप्लास्टिक ये सरलतापूर्वक मुड़ जाते हैं, जबकि थर्मोसेटिंग प्लास्टिक ये आसानी से नहीं मुड़ते हैं। फिर थर्मोप्लास्टिक का उपयोग खिलौने और बर्तन बनाने में किया जाता है, जबकि थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है, इनका उपयोग बर्तनों के हत्थे जैसा गर्मी सहन करने वाले सामान को बनाने में किया जाता है। ये दोनों के अंदर क्या हो गया? प्रमुख अंतर हो गया। अगला, जैव निम्नीकरणीय और जैव अनिम्नीकरणीय में क्या अंतर है? तो जो पदार्थ प्राकृतिक प्रक्रिया जैसे जीवाणु की क्रिया के द्वारा अपघटित हो जाते हैं, उन्हें कहते हैं जैव निम्नीकरणीय पदार्थ। यानी वे पदार्थ जो प्राकृतिक प्रक्रिया यानी सूक्ष्म जीवों के द्वारा अपघटित हो जाते हैं, उन्हें कहते हैं जैव निम्नीकरणीय पदार्थ, जैसे फलों और सब्जियों के छिलके, कागज़ और अन्य खाद्य पदार्थ। वही जो पदार्थ प्राकृतिक प्रक्रिया द्वारा आसानी से अपघटित नहीं होते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें हम जैव अनिम्नीकरणीय पदार्थ कहते हैं, जैसे प्लास्टिक हो गया, पॉलीथीन हो गया। ठीक है? फिर बैकेलाइट क्या है? इसके दो उपयोग हम चर्चा कर चुके हैं पीछे प्रश्नों में। फिर खाद्य पदार्थों के संचयन हेतु प्लास्टिक पात्रों के उपयोग के तीन लाभ मैंने बता ही दिया है। प्लास्टिक पात्र सबसे सुविधाजनक होते हैं, उनका भार हल्का होता है, कीमत कम होती है, अच्छी सामर्थ्य होती है और उपयोग करने में भी आसानी होती है। सबसे अधिक उष्मा सहन करने वाले प्लास्टिक का नाम क्या है? उसका नाम है मेलामाइन। फिर अगला प्रश्न है, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक किसे कहते हैं? दो उदाहरण भी दीजिए। तो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक ऐसे प्लास्टिक जिन्हें एक बार सांचे में अगर ढाल दिया जाए तो फिर उष्मा देकर उन्हें नरम नहीं किया जा सकता या उनका आकार नहीं बदला जा सकता है, उन्हें कहते हैं थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, जैसे बैकेलाइट और मेलामाइन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पदार्थों को उनके अपहासित होने के गुण के आधार पर जैव निम्नीकरणीय और जैव अनिम्नीकरणीय में वर्गीकृत कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पर जो पदार्थ दिए गए हैं, सब्जी और फलों के छिलके, ये कैसे हैं? ये आपके जैव निम्नीकरणीय हैं। जैव निम्नीकरणीय। कांच के टुकड़े कैसे हैं? जैव अनिम्नीकरणीय। फिर टीन का डब्बा कैसा है? ये भी अनिम्नीकरणीय। कागज़ कैसा है? निम्नीकरणीय। प्लास्टिक कैसा है? अनिम्नीकरणीय। लकड़ी कैसी है? निम्नीकरणीय। तो इनको बांटना था, तुमने लिख लिया है। जैव निम्नीकरणीय में कौन कौन से हैं? जिनका जीवों के द्वारा अपघटन किया जा सकता है, सब्जी और फलों के छिलके, कागज़ और लकड़ी। फिर जैव अनिम्नीकरणीय, जिनका सूक्ष्म जीवों के द्वारा अपघटन नहीं किया जा सकता, कांच के टुकड़े, टीन का डब्बा और प्लास्टिक। आगे बढ़ते हैं बच्चों, बहुलक से क्या आशय है समझाइए।
तो बहुलक को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? पॉलीमर, जिसका अर्थ होता है, पॉलीमर का अर्थ होता है अनेक इकाई। क्या होता है? अनेक इकाई। यानी बहुलक एक ऐसा पदार्थ है जो बहुत सी छोटी छोटी इकाइयों के दोहराने से बनता है। जब बहुत ही छोटी छोटी इकाई है बहुत बड़ी मात्रा में मिल जाती है तो क्या बनता है? पॉलीमर यानी कि बहुलक बनता है। प्रकृति में पाया जाने वाला कपास भी क्या है? एक बहुलक है। इसे क्या कहते हैं? इसे हम सेलुलोज कहते हैं और सेलुलोज ग्लूकोज की कई इकाइयों के द्वारा बनता है। दो पादप बहुलक, कपास और स्टार्च। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। रेयॉन कैसे तैयार करते हैं, इसका उपयोग क्या है, चार संश्लेषित रेशों के नाम और इनमें से किसी एक का संक्षेप में वर्णन। तो चार संश्लेषित रेशे कौन कौन से हैं? रेयॉन है, नायलॉन है, पॉलिस्टर है और एक्रेलिक है, जिनका उपयोग मानव के द्वारा कृत्रिम तरीके से कल कारखानों अथवा फैक्ट्रियों में किया जाता है। फिर बात करें रेयॉन, तो रेयॉन का जो रेशा है वो रेशम के समान ही होता है। इसको तैयार किससे किया जाता है? काष्ठ की लुगदी के रासायनिक उपचार से तैयार किया जाता है और ये मानव निर्मित रेशा है। और इसे क्या कहते हैं? इसे कृत्रिम रेशम भी कहते हैं। इसका उपयोग क्या है? यह रेशम से सस्ता है, किंतु इसके रेशम इसे रेशों इसे रेशम के रेशों के समान ही बुना जा सकता है और इसे रंगों की कई किस्मों में रंगा भी जा सकता है। इसे कपास के साथ मिलाकर रेशम की चादर भी बना सकते हैं और ऊन के साथ मिलाकर इससे कालीन और गलीचा भी तैयार कर सकते हैं। अतः रेयॉन क्या है? काफी उपयोगी आपका एक रेशा है। अगला है नायलॉन के मुख्य गुण। तो नायलॉन के रेशे बहुत ही मजबूत होते हैं, ये प्रत्यास्थ होते हैं, यानी इनको खींच के लंबा किया जा सकता है। और कैसे होते हैं? हल्के भी होते हैं। ये कम पानी सोखते हैं और घुलने में भी सुगम है और जल्दी सूख भी जाते हैं। फिर इससे बने जो कपड़े होते हैं उनमें सलवटें नहीं पड़ती है और अधिक समय तक ये कपड़े स्थायी भी बने रहते हैं। तो ये होगी नायलॉन की मुख्य विशेषताएं। अगला, नायलॉन के प्रमुख उपयोग। तो नायलॉन का उपयोग उन वस्तुओं को बनाने के लिए किया जाता है जो बहुत ही अत्यधिक मजबूत रेशों की आवश्यकता होती है। नायलॉन का उपयोग उन वस्तुओं को बनाने के लिए किया जाता है जहां पर बहुत अधिक मजबूत रेशों वाले वस्तुओं की आवश्यकता होती है। जैसे नायलॉन रेशों का उपयोग मछली पकड़ने के जाल, पैरासूट का कपड़ा, रस्सियां, जुराबे और अन्य वस्त्र बनाने के लिए किया जाता है। इसके अलावा नायलॉन का उपयोग दांत साफ करने वाले ब्रश बनाने में, कारों की सीट के पट्टे बनाने में, स्लीपिंग बैग बनाने में, पर्दा आदि बनाने में किया जाता है। इसके अलावा नायलॉन के धागे इस्पात के तारों से भी मजबूत होते हैं। इसकी वजह से चट्टानों पर चढ़ने हेतु रस्सों का निर्माण भी नायलॉन से ही किया जाता है। तो ये हो गए नायलॉन के प्रमुख आपके उपयोग।
अगला, पॉलिस्टर रेशों के महत्वपूर्ण गुण। जो पॉलिस्टर रेशे होते हैं उनके महत्वपूर्ण गुण या विशेषताएं क्या होती है? तो पॉलिस्टर रेशे बहुत ही मजबूत होते हैं, इसीलिए पॉलिस्टर से बने वस्त्र अत्यधिक क्या होते हैं, टिकाऊ होते हैं और लंबे समय तक चलते भी हैं। पॉलिस्टर रेशे बहुत कम पानी को सोखते हैं, इसीलिए पॉलिस्टर से बने कपड़े धोने के बाद बहुत ही जल्दी क्या हो जाते हैं, सूख भी जाते हैं। फिर पॉलिस्टर के रेशे स्थायी क्रीज बनाए रखते हैं, यानी उनमें आसानी से सलवटें नहीं पड़ती है। पॉलिस्टर रेशों पर कपड़ों में लगने वाले कीड़ों तथा साधारण रसायनों का कोई असर भी नहीं होता है। फिर नायलॉन रेशों का उपयोग मछली पकड़ने के जाल, पैरासूट का कपड़ा, रस्सियां, जुराबे और अन्य वस्त्र बनाने में नायलॉन का उपयोग किया जाता है, जो कि एक प्रकार का पॉलिस्टर ही होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, पॉलिस्टर के महत्वपूर्ण उपयोग लिखिए। पहला उपयोग, इसका उपयोग बोतलें बनाने में, बर्तन बनाने में, फिल्म बनाने में, तार और फिल्म का मतलब होता है जो पहले कैमरे के अंदर रील चलती थी ना, वो फिल्म, तार और अन्य उत्पादों के निर्माण में होता है। पेट भी एक सामान्य प्रकार का पॉलिस्टर है जो हमारे दैनिक जीवन में उपयोग में आता है, जिससे ये पात्र बनते हैं। ठीक है, फिर पॉलीकोट, पॉलिएस्टर और कपास का क्या है, मिश्रण है। पॉलीकोट है वो पॉलिएस्टर और कपास का मिश्रण है जिससे कपड़े बनाए जाते हैं। फिर पॉलीवुल, ये पॉलिएस्टर और ऊन का मिश्रण है जिससे ऊनी वस्त्र बनाए जाते हैं। तो इस तरह पॉलिएस्टर हमारे लिए बहुत ही उपयोगी है। अगला, एक्रिलिक क्या है, इसका उपयोग क्या है? तो हमने बताया था एक्रिलिक एक संश्लेषित रेशा है या ऊन है और ये ऊन के समान ही दिखाई देता है और इससे तैयार किए गए जो वस्त्र हैं वो सस्ते होते हैं और क्या होते हैं, टिकाऊ भी होते हैं। इसका उपयोग क्या किया जाता है? तो एक्रिलिक से शॉल, कंबल, स्वेटर आदि सर्दियों में काम आने वाले वस्त्र बनाए जाते हैं। ये रेशे कई रंगों में उपलब्ध होते हैं और इससे बनने वाले जो वस्त्र है वो बहुत ही ज्यादा टिकाऊ और पहुंच के भीतर यानी बहुत ही सस्ते होते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, प्राकृतिक रेशों और संश्लेषित रेशों में मुख्य अंतर बताना है। तो एक भाग में हमने लिखा है प्राकृतिक रेशे, जिसमें हमने बात करेंगे रुई, ऊन और रेशम की। दूसरे भाग में हमने लिखा है संश्लेषित रेशे, जिसमें नायलॉन और पॉलिस्टर की बात होगी। सबसे पहले बात करते हैं प्राकृतिक रेशे। तो प्राकृतिक रेशे बहुत ही कम मजबूत होते हैं, इसीलिए प्राकृतिक रेशों से बने कपड़े कम टिकाऊ होते हैं और जल्दी फट भी जाते हैं। वही बात करें कृत्रिम रेशे, तो ये बहुत ही मजबूत होते हैं और इनसे बने जो कपड़े हैं वो बहुत ही ज्यादा टिकाऊ होते हैं और लंबे समय तक चलते भी हैं। दूसरा जो अंतर है, प्राकृतिक रेशे बहुत अधिक पानी को सोखते हैं, इसी वजह से प्राकृतिक रेशों से बने कपड़े धोने के बाद जल्दी नहीं सूखते हैं। वही बात करें कृत्रिम रेशे, ये बहुत कम पानी को सोखते हैं, इसीलिए कृत्रिम रेशों से बने जो कपड़े हैं वो धोने के बाद बहुत जल्दी क्या हो जाते हैं, सूख भी जाते हैं।
फिर प्राकृतिक रेशे कपड़े के कीड़ों तथा साधारण रसायनों के प्रभाव से क्या हो जाते हैं, खराब हो जाते हैं। लेकिन जो कृत्रिम रेशे हैं उन पर कपड़े के कीड़ों तथा साधारण रसायनों का कोई असर नहीं होता है और ये लंबे समय तक चलते हैं। ये हो गया दोनों के अंदर अंतर। फिर प्लास्टिक क्या है और इसकी विशेषता क्या है? तो प्लास्टिक आपका एक बहुलक है, किंतु सभी प्लास्टिक में इकाइयों की व्यवस्था एक ही प्रकार की नहीं होती है। कुछ में रेखीय होता है तो कुछ में ये तिर्यक बंद होता है। ठीक है, अब विशेषता की बात करें तो प्लास्टिक को आसानी से सांचों के अंदर ढाला जा सकता है, यानी इन्हें कोई भी आकार दे सकते हैं। प्लास्टिक का पुनर्चक्रण संभव है, अतः इन्हें दोबारा प्रयोग में लाया जा सकता है। इन्हें विभिन्न रंगों में रंगा जा सकता है और पिघला पिघला करके नया पदार्थ भी बनाया जा सकता है। और प्लास्टिक क्या होता है, विद्युत का कुचालक होता है, इसमें विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होता है। अगला, प्लास्टिक कितने प्रकार के होते हैं और प्रत्येक प्रकार के प्लास्टिक के दो दो उदाहरण। तो प्लास्टिक दो प्रकार के होते हैं, थर्मोसेटिंग और थर्मोप्लास्टिक। थर्मोप्लास्टिक के उदाहरण कौन से हैं, पॉलीथीन और पीवीसी। थर्मोसेटिंग प्लास्टिक के उदाहरण कौन से हैं, बेकेलाइट और मेलामाइन, ये आपको पता ही है। आगे बढ़ते हैं, क्या प्लास्टिक ऊष्मा और विद्युत का कुचालक है, स्पष्ट कीजिए। तो हाँ, प्लास्टिक ऊष्मा और विद्युत दोनों का क्या होता है, कुचालक होता है। ठीक है, और इसी वजह से खाना बनाने वाले पात्रों के जो हत्थे होते हैं वो इसके ही बने होते हैं। प्लास्टिक से ढके बिजली के तार को छूने पर करंट भी नहीं आता है तथा खाना बनाने के पात्रों के हत्थे बहुत देर और क्या होते हैं, बहुत देर से और बहुत ही कम गर्म होते हैं। अतः हम कह सकते हैं कि प्लास्टिक ऊष्मा और विद्युत का क्या होता है, कुचालक होता है। फिर जैव निम्नीकरणीय और जैव अनिम्नीकरणीय से क्या मतलब है? तो वे पदार्थ जो प्राकृतिक प्रक्रिया यानी कि जैसे जीवाणु की क्रिया के द्वारा अपघटित हो जाते हैं उन्हें जैव निम्नीकरणीय कहते हैं, और जो पदार्थ ठीक है प्राकृतिक प्रक्रियाओं के द्वारा अपघटित या विघटित नहीं होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, उन्हें जैव अनिम्नीकरणीय कहते हैं। अगला, प्लास्टिक अपशिष्ट पर्यावरण प्रदूषण कैसे करते हैं, समझाइए। यानी प्लास्टिक का जो अपशिष्ट होता है, कचरा होता है, उससे पर्यावरण प्रदूषण कैसे फैलता है वो बताना है। तो हम जानते हैं कि जो प्लास्टिक का अपशिष्ट होता है, कूड़ा कचरा होता है, उसके अपघटित होने में कई वर्ष लग जाते हैं और इसी वजह से यह पर्यावरण प्रदूषण का कारण बनता है। यदि इसे हम जला दें तो इसके जलने में भी काफी टाइम लगता है और इस क्रिया में यानी जलने से भारी मात्रा में विषैली गैस का क्या होता है, उत्सर्जन होता है। इस वजह से पर्यावरण प्रदूषण होता है। अतः हम कह सकते हैं कि प्लास्टिक अपशिष्ट पर्यावरण प्रदूषण का कारण बनता है।
अगला है रेशा विवेक की मुख्य बातें लिखिए। रेशा विवेक यानी कि फाइबर वाइज। तो प्लास्टिक की थैलियों का उपयोग करने के उपरांत उन्हें जलाशयों में अथवा सड़क पर नहीं फेंकना चाहिए। दूसरा, खरीदारी के लिए जाते समय सूती कपड़े का थैला या जूट का थैला लेकर जाना चाहिए। प्लास्टिक पदार्थों का उपयोग कम से कम करना चाहिए और उसके स्थान पर स्टील या स्टील के बर्तन अधिक उपयोग में लाने चाहिए। तो इसी को कहते हैं रेशा विवेक, यानी इन कृत्रिम रेशों का हमें सोच समझकर उपयोग करना चाहिए, इसे ही कहते हैं रेशा विवेक। अगला फाइव आर सिद्धांत क्या है? तो आप सब जानते हैं फाइव आर सिद्धांत क्या होता है। तो फाइव आर जो सिद्धांत है वो मनुष्य में पर्यावरण हितैषी आदतें यानी पर्यावरण को बचाने संबंधी आदतों का विकास करने के लिए यह सिद्धांत दिया गया है, जिसमें प्रथम आर का मतलब है रिड्यूस यानी कि कम से कम उपयोग कीजिए। दूसरा रीयूज, ज्यादा से ज्यादा पुनः उपयोग कीजिए। अगला रिसाइकल यानी कि जहां तक संभव हो वस्तु का पुनः चक्रण कीजिए और उससे नई चीजें बनाकर उसका दोबारा उपयोग कीजिए। फिर रिकवर, रिकवर का मतलब है पुनः प्राप्त कीजिए और रिफ्यूज का मतलब है कम उपयोग मत कीजिए, जो चीजें पर्यावरण के लिए नुकसानदायक है उनका उपयोग मत कीजिए। यही कहलाता है फाइव आर का सिद्धांत। ये काफी इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में जरूर पूछा जाएगा। अगला है प्लास्टिक के अभिलाक्षणिक गुणों का वर्णन कीजिए, यानी प्लास्टिक के जो महत्वपूर्ण गुण हैं वो आपको बताना है। पहला गुण है कि जो प्लास्टिक है वो अनअभिक्रियाशील है, यानी ये आसानी से किसी के साथ अभिक्रिया नहीं करता है। तो प्लास्टिक जल और वायु से अभिक्रिया नहीं करता है, उनका संक्षारण आसानी से नहीं होता, यानी प्लास्टिक से बनी जो वस्तुएं हैं वो आसानी से नष्ट नहीं होती, उन पर जंग वगैरह नहीं लगता है। इसीलिए उनका उपयोग बहुत से रसायनों सहित विभिन्न प्रकार के पदार्थों के संचयन यानी उनको सुरक्षित रखने हेतु किया जाता है। अगली विशेषता है प्लास्टिक आपका हल्का होता है, प्रबल होता है और चिरस्थायी यानी कि लंबे समय तक बने रहने वाला होता है। प्लास्टिक अत्यंत ही हल्का, प्रबल और कैसा होता है, चिरस्थायी होता है और इसे विभिन्न आकारों के अंदर ढाला जा सकता है। ये धातुओं की अपेक्षा बहुत ही अधिक सस्ते होते हैं, इस वजह से इनका उपयोग उद्योगों और घरेलू कार्यों में विस्तृत पैमाने पर किया जाता है। फिर प्लास्टिक ऊष्मा और विद्युत का क्या होता है, कुचालक होता है। यानी प्लास्टिक ऊष्मा और विद्युत का क्या है, कुचालक है। इसी वजह से बिजली के तार प्लास्टिक से ढके रहते हैं और खाना बनाने वाले बर्तनों के जो हत्थे होते हैं वो भी प्लास्टिक के बने होते हैं। ठीक है, ये कुछ प्लास्टिक के महत्वपूर्ण गुण या विशेषताएं थी। अब बात करें प्लास्टिक के विभिन्न क्षेत्रों में महत्वपूर्ण उपयोग को बताना है। ठीक है, अलग-अलग क्षेत्रों में प्लास्टिक का क्या उपयोग होता है उसको बताना है। पहला है चिकित्सा के क्षेत्र में।
तो प्लास्टिक का स्वास्थ्य देखभाल उद्योग में महत्वपूर्ण उपयोग होता है। दवा की गोलियों को पैक करने में यह उपयोगी है। घावों को सीने हेतु धागे और सीरीजों का निर्माण प्लास्टिक से ही होता है। इसके साथ साथ चिकित्सकों के दस्ताने और विभिन्न प्रकार के जो चिकित्सा यंत्र होते हैं, उपकरण होते हैं, उनके निर्माण में भी प्लास्टिक का उपयोग किया जाता है। फिर भोजन पकाने में तो माइक्रोवेव ओवन में भोजन पकाने हेतु विशिष्ट प्लास्टिक पात्र का उपयोग किया जाता है। माइक्रोवेव ओवन में ऊष्मा खाद्य पदार्थों को पका देती है, परंतु प्लास्टिक पात्रों को प्रभावित नहीं करती है। टेफ्लॉन का उपयोग भोजन पकाने के पात्रों में करते हैं, जिससे जल और तेल इन पात्रों पर नहीं चिपकता है और जिससे भोजन जलने से क्या हो जाता है, बच जाता है। फिर अग्निसह प्लास्टिक यानी अग्निशमक यंत्रों को बनाने में वैसे संश्लेषित रेशे आग में जल जाते हैं, किंतु आग बुझाने वाले कर्मचारियों के वस्त्रों पर मेलामाइन प्लास्टिक की परत चढ़ाने पर वस्त्रों पर आग नहीं लगती है और वे अग्निरोधक बन जाते हैं। अतः उनका उपयोग अग्नि सह पदार्थों को निर्माण में भी किया जाता है। ठीक है, तो ये प्लास्टिक के प्रमुख उपयोग हो गए। अगला है जैव निम्नीकरणीय और जैव अनिम्नीकरणीय पदार्थों को सारणीबद्ध रूप से समझाइए। तो एक भाग में हमने लिखा है अपशिष्ट के प्रकार, फिर हमने उनको बांटा है। एक भाग हम बांटेंगे कि अपसाहित होने में लगने वाला अनुमानित समय और पदार्थ की प्रकृति। सबसे पहले बात करते हैं सब्जी और फलों के छिलके और हमारा बचा हुआ भोजन, ये कितने समय में अपघटित हो जाता है? एक से दो सप्ताह में। प्रकार कैसा है? जैव निम्नीकरणीय, जीवों के द्वारा इसका अपघटन आसानी से किया जा सकता है। फिर बात करें कागज, इसका अपघटन 10 से 30 दिनों में। कैसा पदार्थ है? जैव निम्नीकरणीय। फिर सूती कपड़ा, ये कैसा है? इसका अपघटन दो से पांच माह में। कैसा पदार्थ है? जैव निम्नीकरणीय। फिर आपका कौन सा है? लकड़ी, लकड़ी 10 से 15 वर्ष, कैसी है? जैव निम्नीकरणीय। फिर ऊनी वस्त्र, ऊनी वस्त्र कैसे हैं? लगभग इनका अपघटन लगभग एक वर्ष में होता है, ये भी जैव निम्नीकरणीय है। फिर बात करें टीन, एल्यूमिनियम और अन्य वस्तुओं के डिब्बे, इनका अपघटन होने में 100 से लेकर 500 वर्ष, ये कैसे हैं? जैव अनिम्नीकरणीय, जीवों के द्वारा इनका अपघटन नहीं किया जा सकता। फिर बात करें प्लास्टिक की थैलियां, तो इनके अपघटन होने में भी कई वर्ष लग सकते हैं। प्रकार कैसा है? जैव अनिम्नीकरणीय। ठीक है। फिर प्लास्टिक अपशिष्टों का निस्तारण क्यों कठिन है और इससे पर्यावरण को क्या हानि होती है? यानी प्लास्टिक का जो अपशिष्ट होता है, कूड़ा कचरा होता है, उसका निस्तारण यानी अपघटन, उनको सही तरीके से निपटारा करना क्यों जरूरी है और इससे पर्यावरण को क्या हानि होती है? तो पॉलीथीन और प्लास्टिक का उपयोग अब व्यापक रूप से क्या हो गया है, बढ़ गया है। कृत्रिम प्लास्टिक यानी संश्लेषित प्लास्टिक और पॉलीथीन जैव निम्नीकरणीय योग्य न होने के कारण वर्षों तक पारिस्थितिकी तंत्र के लिए खतरा बने रहते हैं। यानी इन चीजों का आसानी से अपघटन नहीं होता है, ये आसानी से नष्ट नहीं होते हैं। यह अपघटित होने में हजारों वर्ष का समय ले लेते हैं। इससे पर्यावरण क्या होता है, दूषित होता है और इनको जलाने पर भी कई सारी विषैली गैसें क्या होती है, पर्यावरण के अंदर उत्सर्जित होती है, जिससे पर्यावरण प्रदूषण फैलता है। ठीक है, अब इससे पर्यावरण को क्या हानि है, तो नगरीय पर्यावरण में पॉलीथीन का उपयोग एक बहुत बड़ी समस्या है। इनके उपयोग के बाद इन्हें नाले, नालियों, नदियों, तालाबों, खुले स्थानों और उपजाऊ मृदा पर फेंक दिया जाता है, जिसके कारण नालियां क्या हो जाती है, अवरुद्ध हो जाती है, जिसकी वजह से वहां पर पानी का भराव होता है और कई सारे जीवाणुओं की उत्पत्ति होती है। फिर सड़कों, गलियों, खुले स्थानों में चारों तरफ गंदा जल मल फैला रहता है, जिससे आवागमन भी बाधित होता है और नगरीय जीवन क्या बन जाता है, बिल्कुल नरकीय यानी नरक के जैसा बन जाता है। और वर्तमान में प्लास्टिक का उपयोग पर्यावरण को बहुत ही ज्यादा हानि पहुंचा रहा है, क्योंकि इसका सही समय पर उचित निपटान नहीं हो रहा है। अतः धीरे धीरे ये पर्यावरण के लिए बहुत बड़ा खतरा बनता जा रहा है। ठीक है, तो इस प्रकार हमने आपके अध्याय तीन के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन रहे थे उन सभी की चर्चा बहुत अच्छे से कर ली है। उम्मीद करता हूं ये सारे प्रश्न आपको अच्छे समझ में आए होंगे और ये सारे ही महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो आपकी परीक्षाओं में परीक्षा के लिए क्या है, बहुत ही ज्यादा उपयोगी है। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि ज्यादा से ज्यादा इस क्लास को अपने मित्रों के साथ शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें, ठीक है, और साथ ही साथ अपने दोस्तों को शेयर जरूर कर दें। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।